तो फेंस हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसा फेसियल जो आपकी तुछा को चमकदार और गोरा बनाएगा वेल्कम तो माई चैनल एंपी हेल्थ एंड ब्यूटी तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पे लिए हम रॉव मिल्क रॉव मिल्क लेंगे हम एक चमच कच्छा दूर कच्छे दूर में लैक्टिक एसीड होता है जो हमारी तुछा को चमकदार बनाता है और मोश्राइज करता है और एस्किन को फेर बनाता है इसमें हम कॉटन को डिप करेंगे और एस्किन पे कुछ इस तरह से अपलाई करेंगे अपलाई करने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट तक मसाज करेंगे दो से तीन मिनट तक मसाज करने के बाद हम इसे कॉटन से अच्छी तरह से पोच लेंगे तो हम यहां cotton से अच्छी तरह से इसको पोच लिये हैं अब फेजियल का दूसरा step है अस्क्रब का अस्क्रब के लिए हम यहां पे लिये हैं oats यह दो चमच oats है और इसमें हम mix करेंगे milk तो एक चमच चम इसमें milk add कर देते हैं हम उतना milk करेंगे जिससे यह अच्छी तरह से mix हो जाएगा दोस्तो ओट्स में antioxidant होता है जो एसकीन को कील मुहासो से बचाता है और एसकीन को फेर बनाता है अगर आपके पास ओट्स नहीं है तो आप चावल का आटा भी यूज कर सकती है अस्क्रब के लिए तो अब हम इसको अच्छे से mix कर लेंगे यहां पर यह अच्छे से mix हो चुका है अब हम इसको एसकीन पर apply करेंगे इतना दूद mix करेंगे कि तोड़ा सा गाडाई paste होना चाहिए ज्यादा पतला नहीं तो एसकीन पर हम apply करेंगे कुछ इस तरह से और पास मिनट तक हम इसको मसाज करेंगे मसाज करते हम करते वक्त हम सर्क्लर मौसन में मसाज करेंगे असकप करने से डेट्स असकील होता है जो निकल जाता है मसाज करने के बाद हम इसे गुनगुने पानी से धो लेंगे और पोच देंगे पास में ठो चुका है अब धो लिये तॉलियों से पोच लेंगे अच्छी तरह से फेसियल का दूसरा स्टेप है मसाज क्रीम तो मसाज क्रीम के लिए हम लेंगे अलोबेरा यहां पे अलोबेरा हम प्लांट वाला ले रहे हैं आपके पास अगर प्लांट वाला अलोबेरा नहीं है तो आप पतंजली का अलोबेरा यूज कर सकती है अलोबेरा यहां प्लांट वाला ले रहे हैं तो हम इसको कट कर लेंगे कुछ इस तरह से कट करने के बाद इसका सारा जेल हम निकाल लेंगे दो चमच के करीब जेल होगा इसका तो सारा जेल निकालने के बाद हम इसमें मिक्स करेंगे हानी यह जेल निकालने का सबसे असान तरीका है चाको के हेल्प से इसको पूरी अच्छी तरह से हम जेल निकाल लिये हैं अब एक चमच हम इसमें हनी मिक्स करेंगे यह डाबर का है आप जो भी लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं यहां पे हम एक चमच चानी ले लेते हैं और इसमें मिक्स कर लेते हैं प्रेंट सहर में कई पूसकत वत्तों पाया जाते हैं जो दाग धबो कील महसो और चायों से छुटकारा पाने में हमारी मदद करते हैं मिक्स करने के बाद हम इसको एसकीन पे अपलाई करेंगे अब हम थोड़ा सा जेल इस तरह से ले लेंगे प्लांट वाला एलोवेरा जेल बहुत ही अच्छा होता है अगर आपके पास नहीं है तो मार्केट में बहुत सारा एलोवेरा जेल उपड़ दे हैं आप ओ ले सकती हैं दस मिनट तक हम मसाज करेंगे दस मिनट हो जाने के बाद हम इसे वास कर लेंगे अच्छी तरह से दो लेंगे फ्रेंज दस मिनट हो चुका है अब इसे हम दो लेंगे दोने के बाद यह कुछ इस तरह का इसकीन दीख रहा है आप देख रहें इस पर ग्लू आ रहा है अब फेसेल का लास्ट स्टैप है पैक का तो हम यहां पे यूज कर रहे हैं चंदन पावडर यह 100 प्रसंट नेचुलर है तो यहां पे हम लेंगे एक चंदन पावडर चंदन पावडर हमें सार बर्न से बचाता है और एसकीन को ठंटक प्रदान करता है और इसमें मिक्स करेंगे हम रोज वाटर यह डाबर का है आप जो भी यूज करते हैं और ले सकते हैं एक चंदन लेंगे हम रोज वाटर और मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा इसमें रोज वाटर डालते हैं और अच्छे से मिक्स करते हैं अब इसमें हम रोज मिल्क डालेंगे एक चमच और अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह अच्छे से मिक्स हो चुका है अब इसे हम अपलाई करेंगे हम कुछ इस तरह से अपलाई करेंगे यह फेसल करने के बाद आपका स्किन बहुत ही चमच दार हो जाएगा इसकिन का रंग निखर जाएगा पूरी तरह से दोस्तों इसे जरूर अपलाई के लिए आप अप आप देख सकते हैं आप 15 मिनिट रखने के बाद इसे वाज कर लिया है अब फरक आप देख सकते हैं दोनों हैंग में अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को आप हमारे वीडियो को लाइक लिजिए सब्सक्राइब की जीए सेर कीजिए